आप सभी के लिए लेके आया हूँ मैं यहाँ पे Flyme OS। और ये भाई ऐसा OS है जिसे देखने के बाद लगता है कि बस देखते ही रहो, देखते ही रहो, देखते ही रहो, क्योंकि जब भी कोई नया रोम काफ़ी लंबे टाइम के बाद हमें देखने को मिलता है ना, वो रियली में काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है और काफ़ी कूल वाली फीलिंग आती है उसे डालने के बाद। जैसे कि आप देखो इसका कंट्रोल सेंटर काफ़ी अमेजिंग सा लगता है। बाकी यहाँ पे जो ऐप्स ओपन एंड क्लोज होने के जो एनिमेशन टाइप है वो भी काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे पसंद आए हैं। और जो आइकन यहाँ पे बड़े बड़े देखने को मिले ना, ये भी मुझे रियली में काफ़ी कूल लगा है। और ऐसे कूल सी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है जो कि आपको काफ़ी पसंद आने वाली है। और आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कि ये OS कैसा है, इसे डालना कैसे है, पूरा चीज़ आपको पता चलेगा और साथ साथ कमी एंड परफॉर्मेंस वगैरह, ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि सिर्फ इसका मज़ा लेके हटा देना है या फिर यूज करना है। ठीक है, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसे ही वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। सबसे पहले देखो यहाँ पे मैंने AOD को एक्टिवेट कर रखा है और AOD काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है और बहुत से टाइप के आपको कैटेगरीज देखने को मिलती है AOD के अंदर, जो कि भाई रियली में काफ़ी कूल बनाते हैं। क्लॉक फॉर्मेट भी काफ़ी अच्छा खासा लगा। यहाँ पे फ्लैश लाइट और आपको टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यानी कैमरे का not torch दोनों तो एक ही है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे इसका खुद का डायलर मिल जाता है जो कि काफ़ी सही है, काफ़ी अलग सा फील देता है। बाकी यहाँ पे आप देखो ऐप्स ओपन एंड क्लोज का जो एनिमेशन है ना, वो भी मुझे काफ़ी स्मूदर लगा है और भाई कहीं ना कहीं आईफोन टाइप का फील दे रहा है। <laughs> बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे मैं सेटिंग के अंदर इन करता हूँ, यहाँ पे भी आपको अलग से एनिमेशन देखने को मिलते हैं, तो ये चीज़ रियली में आपको फील होगी और काफ़ी अच्छा भी लगेगा। बाकी यहाँ पे मैंने 100 को एक्टिवेट कर रखा है जो कि स्मूथली एक्टिवेट हो जाता है। माई डिवाइस में आपको दिखाई देता है MEIZU18X, जो कि इसका खुद का वर्जन और OS name है। यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन यहाँ पे भी दिया गया है जो कि डिसेबल है बाय डिफ़ॉल्ट, बट इसे अप टू सिक्स जी बी तक आप एक्सपेंड कर सकते हो, जो कि सही है। बाकी मैं वन ट्वेंटी और सिक्स जी वाला स्टोरेज यूज कर रहा हूँ। ये एंड्रॉयड थर्टीन पे हमारा रन कर रहा है, जहाँ पे जून वन का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है और किस डिवाइस से पोर्ट किया गया है उसका भी आपको यहाँ पे नाम दिखाई देता है, जो कि डिवाइस नेम यहाँ पे लिखा गया है। बाकी यहाँ पे हम बैक की ओर आते हैं तो आपको इंटरनेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वाईफाई, ब्लूटूथ, ये सारी चीज़ें काम कर रही है। एन एफ सी का आता पता नहीं है मुझे, आप देख लेना। उसके बाद यहाँ पे डिवाइस कनेक्शन वगैरह में आपको वही सारे कॉमन ऑप्शन वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाते हैं और कुछ चीज़ें यहाँ पे ट्रांसफर वगैरह करने के ऑप्शन दिए गए हैं। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड का प्रीव्यू काफ़ी सही देखने को मिल जाता है और डार्क मोड भी काफ़ी अच्छा लगता है इसके ऊपर। बाकी यहाँ पे हाई ब्राइटनेस मोड देखने को मिल जाता है और हाँ, इस ब्राइटनेस मोड की आपको ज़रूरत पड़ने ही नहीं वाली है, क्योंकि इसका जो ब्राइटनेस है ना एक्चुअली में काफ़ी ज़्यादा बूस्टेड मुझे लगा है। ब्राइटनेस को मैं काफ़ी कम करके रख रखा हूँ, फिर भी ऐसा लगता है कि ब्राइटनेस कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे जब आप फुल कर दोगे ना तो भाई रियली में आपकी आंखों पे असर पड़ेगा, वो भी इनसाइड, तो आउटडोर में तो भाई एक परसेंट का भी इशू नहीं आने वाला। बाकी यहाँ पे आई फ्रेंडली जो कि हमारा रीडिंग मोड रहता है ना, वो देखने को मिल जाता है, जो कि हमारा प्रॉपर काम करता है।
बाकी रिफ्रेश रेट के ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं जो कि थोड़ा अलग स्टाइल में है। बाकी स्टेटस बार के कस्टमाइजेशन जहाँ पे स्पीड मीटर वगैरह आप एक्टिवेट कर सकते हो, वो वाईफाई वगैरह और परसेंटेज वगैरह आप देख सकते हो किस तरीके से ये चीज़ें आपको जो निकल के सामने आती है और इस तरीके से आप इन्हें हाइट वगैरह भी है जो कर सकते हो। बाकी यहाँ पे ऑल स्क्रीन डिस्प्ले मोड देखने को मिल जाता है, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे ओपन और क्लोज का चीज़ आपको दिखाई देता है। बाकी स्मार्ट कीप ब्राइटनेस स्क्रीन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि ऑन रहेगा जब तक आप देखते रहोगे। रोटेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है AOD, जहाँ पे अलग अलग बहुत सारे स्टाइल दिए गए हैं, जिनमें से एक स्टाइल मैंने अभी एक्टिवेट कर रखा था। बाकी यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं, कुछ यहाँ पे भी आपको देखने को मिलते हैं, कुछ यहाँ पे अलग भी आपको देखने को मिलते हैं और इनके अंदर एनिमेशन I think है, तो मैंने यहाँ पे अप्लाई किया। आ जाते हैं AOD के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हो कि AOD आ गया। और हाँ, यहाँ पे एनिमेशन ये सिंपल सा है, पिछला वाला एनिमेशन था। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, काफ़ी अच्छे खासे कलेक्शन यहाँ पे आपको दिखाई देते हैं, जो कि भाई रियली में काफ़ी कूल से लगते हैं। और ये भी देखो एनिमेशन, जहाँ पे बाकी चीज़ आप इस तरीके से एक्टिवेट कर सकते हो और यहाँ पे अप्लाई कर दो, उसके बाद AOD के ऊपर आपको ये एनिमेशन वगैरह देखने को मिलेगा। आओ क्या कूल सा फील आ रहा है यार, है ना। रियली में दिल जीत लिया मेरा। तो आप बताना इसके बारे में क्या ख्याल है, ठीक है। बाकी बैक की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है AOD notification का ऑप्शंस वगैरह, यहाँ पे कुछ इस तरीके से है। और बाकी यहाँ पे इफेक्ट्स कब दिखेगा भाई, हाँ तो ये कैमरे के ऊपर देखो रिंग लाइट दिखाई दे रहा है, जो कि आपके नोटिफिकेशन को ग्लो करता है। ये आपका एज वाला है जो कि नॉर्मली है जो रहता है, तो ये चीज़ है। और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ऑप्शन दिया गया जो कि पसंद आया। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है पोस्टर का ऑप्शन, ऑटो लॉक का ऑप्शन, जो कि यहाँ पे आपके जो लॉक स्क्रीन पे आते हैं ना, कैरासोल वगैरह समथिंग हमारे MIUI में है। यहाँ पे डबल टैप टू बैकअप आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी साउंड के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जहाँ पे यहीं से आप साइलेंट और वाइब्रेट वगैरह कर सकते हो। बाकी कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन कॉमन से मिलते हैं, रिंगटोन्स वगैरह भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है नोटिफिकेशन मैनेज करने का ऑप्शन, जहाँ पे इस तरीके से नोटिफिकेशन एरिया वगैरह आप है जो कंट्रोल में ला सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको दिखाई देगा हमारा सिस्टम अपीयरेंस, जहाँ पे आपको जो रिसेट का, लॉक का और लॉन्चर का, यहाँ पे ये इसका थीम स्टोर है, जहाँ पे थोड़े अलग से थीम भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो जो भी थीम आपको सही लगे वो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तीन थीम दिए गए हैं। डिफ़ॉल्ट वाला काफ़ी मुझे कूल लग रहा था और ये भी काफ़ी कूल सा है, जो कि सही है। और हाँ, जो आपको सही लगता है वो आप रख सकते हो, आपकी मर्जी है। बाकी अलग से आप चाहो तो डाउनलोड करके देख लेना होता है या नहीं। बाकी कुछ एक्स्ट्रा वॉलपेपर्स वगैरह भी आपको देखने को मिलते हैं, जो कि अलाइव करके यहाँ पे लिखा हुआ आता है। जैसा कि आप देख रहे हो कि क्लॉक के पीछे यहाँ पे जो दिखाई देता है इसका अपीयरेंस, जो कि आपके लॉक स्क्रीन के लिए है, ये आपके होम स्क्रीन के लिए है और ये आपके है जो भाई बाकी जगहों पे। तो भाई देखने में काफ़ी कूल सा लग रहा है। Let me try. तो यहाँ पे मैंने अप्लाई कर दिया है और आप देखो कि यहाँ पे एनिमेशन देखने को मिल रहे होंगे इस वॉलपेपर के अंदर। रियली में यार कोई सपोर्ट करके लेके आए, मज़ा आ जाएगा। मैं यूज करने वाला हूँ सभी डिवाइसेस के अंदर, क्योंकि ये AOD के ऊपर अप्लाई हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अगर इसका बटन प्रेस करता हूँ तो आपके लॉक स्क्रीन पे आ गया और अनलॉक करने के बाद होम स्क्रीन पे आ गया। मज़ा सा आ गया है ना। ये चीज़ भी काफ़ी इसे इंटरेस्टिंग सा बना देती है और बिल्कुल ही अलग टाइप का यहाँ पे ये फील देता है। बाकी आपके नॉर्मल से वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं, जो कि सभी जगह एक जैसा होने वाले हैं। बाकी यहाँ पे कई सारे और भी ऑप्शन मिलते हैं जो कि स्टोर के हैं। बाकी यहाँ पे लाइव का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यहाँ पे फॉन्ट्स जो कि डिफ़ॉल्ट है और बाकी आप अलग से ले सकते हो।
यहाँ पे इसका खुद का सिलेक्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इसका कुछ अलग अलग टाइप का ये पूरा मतलब प्रीव्यू दिया गया है कि पहले कहाँ से स्टार्ट हुआ था, कितना कितना वर्जन में क्या क्या चीज़ें चेंज हुई है। आप देख पा रहे हो किस तरीके से स्टार्ट है, यानी फ्लाइमी वन से स्टार्ट हुआ है जो कि 2012 से आया था। इस तरीके से ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है और ये थीम को भी आपको डाउनलोड करके दे देगा ताकि आप स्टार्टिंग के जो कि वन वर्जन था उसका बेनिफिट ले पाओ। और भाई रियली में मुझे कूल लगा, हर एक फ़ोन के अंदर ये वाला ऑप्शन होना चाहिए, थीम के रूप में ही भले ही क्यों ना हो, लेकिन हो कि कहाँ से हमारी भाई स्टार्टअप हुआ था, कैसा यूआई था, वहाँ से लेके अब तक जहाँ पे पहुँच चुके ना, वो सारी चीज़ अगर ऐड रहे तो मज़ा सा आ जाएगा यूज करने में यार। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि मुझे लगता है कि हर एक एंड्रॉयड यूआई के अंदर ये चीज़ होनी चाहिए, जो कि मुझे अच्छा लगा देख के। तो आप देख सकते हो पूरा पहले ज़माने का जो चीज़ है वो देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है नेविगेशन शॉर्टकट, जहाँ पे इनका थोड़ा अलग टाइप का रहता है। ये नेबबार का है हमारा, यहाँ पे स्मार्ट टच है जिसे ऑन करती है बबल्स आ जाता है। यहाँ पे इस तरीके से टाइप करोगे तो ये पीछे लेके जाएगा, इधर से आपका जो नेक्स्ट लेके जाएगा, कुछ इस तरीके से ये चीज़ें काम करती है। तो ये आप रखो या फिर हटा दो, मर्जी आपकी है। बाकी यहाँ पे ऐप की लॉक आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप देख रहे हो कॉर्नर वाला यहाँ पे दिया गया है, जो कि यहाँ पे बताता है फुल डाउन का ऑप्शन है। यहाँ पे जेस्चर जो कि आपके काम नहीं करने वाले लॉक से रिलेटेड है। अनदर यहाँ पे पासवर्ड, फेशियल लॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह जो कि काम कर रहे हैं, ये दोनों, इनमें दिक्कत नहीं आती। यहाँ पे आपको ऐप्स के ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आप ऐप क्लोन भी कर सकते हो। जैसे कि अगर मैं इसे क्लोन कर दूँ तो भाई वाह फटाक से हो गया। यानी पहले ऐप में थोड़ा टाइम लेता था, बट यहाँ पे देखो क्लोन बन चुका है, तो ये मुझे सही लगा। उसके बाद यहाँ पे ऐप लॉक डिसेबल है, आप एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पे ऑल ऐप्स का मैनेजमेंट आपको देखने को मिल जाता है। और बाकी यहाँ पे आपको मिलता है बैटरी, जहाँ पे आपका जो सेटिंग मोड, जहाँ पे चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन है, यहाँ पे सेविंग मोड वगैरह का है, यहाँ पे लो पावर वगैरह के हैं और बाकी चीज़ें यहाँ पे नज़र आ जाती है। और ये हमारा लोकेशन, इमरजेंसी, डिजिटल हेल्थ वगैरह है, जो कि डिजिटल वेलबींग होता है। यहाँ पे इसका खुद का लेबोरेटरी है, जो कि कुछ है नहीं यहाँ पे, उनके लिए होगा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें। ड्राइविंग मोड, गेम स्पेस वगैरह, यानी गेमिंग मोड आपको देखने को मिल जाता है और बाकी नॉर्मल से ऑप्शंस मिलते हैं। और हाँ, ये गूगल बेसिक सर्विस ऑन कर लेना जब आप इसे फ्लैश करोगे तो, अदरवाइज आप प्ले स्टोर की सर्विसेज यूज नहीं कर पाओगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, अदरवाइज आप छटपटाते रह जाओगे, पटपटाते रह जाओगे, लेकिन आपका प्ले स्टोर साइन इन नहीं होगा। तो रियली में भाई मुझे ये अच्छा लगा और काफ़ी पसंद भी आया। अभी फ़िलहाल मैं इसके डिफ़ॉल्ट वाले थीम पे चला जाता हूँ क्योंकि वो मुझे थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा था। यहाँ पे मैं डिफ़ॉल्ट वाले पे आ चुका हूँ और इसके साथ जो कैमरा दिया गया ना, ये आपका है जो एल एम सी वाला है और ये मुझे परफेक्टली लगा वर्किंग और इसकी क्वालिटी भी मुझे ओवरऑल काफ़ी सही लगी है। मैंने फोटोज वगैरह थोड़े बहुत क्लिक किए थे, वीडियोज वगैरह भी, तो ये डिफ़ॉल्ट रहता है, इनका खुद का कैमरा नहीं दिया गया है। और ये है हमारा इसका गैलरी, यहाँ पे आप देख सकते हो गैलरी व्यू आपको किस टाइप से देखने को मिल जाता है, जो कि ये भी काफ़ी अच्छा खासा फील देता है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो क्लॉक फॉर्मेट कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएंगे। ये है हमारा इसका कैलेंडर, जो कि ये भी काफ़ी सही देखने को मिल जाता है। थीम स्टोर तो आपको मैंने दिखाई दिया, कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देते हैं और थोड़े अलग अलग से ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि मी के अंदर है ना, सेम उसी टाइप से।
बाकी ये है इसका फाइल मैनेजर, जहाँ पे आप देखो किस तरीके से क्या क्या चीज़ें आपको जो नज़र आ रही है। और अंदर यहाँ पे इसका जो सुपर फोल्डर वगैरह टाइप का है, जो कि आप इन्हें बड़ा और छोटा कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे एक बड़ा बना हुआ है। बाकी ये है हमारा इसका है जो वेदर एप्लीकेशन और परमिशन टाइप, आप देखो थोड़ा डिफरेंट सा यूआई दिखाई देता है। तो ये हमारा आ गया वेदर सामने। ये है इसका जो कि हमारा नोटपैड वगैरह, जो कि आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। और मैं सारी चीज़ें इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको जब नया यूआई मिलता है तो आप हर एक कोना कोना चेक करते हो, तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि क्या है, कैसे है, कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज़ें नजर आती है। बाकी आप यहाँ पे देखो कि ये है हमारा इसका कैलकुलेटर, सेम MIUI जैसा ही है। यहाँ पे टैप करते हैं आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस वगैरह, जो कि थोड़े अलग स्टाइल में दिया गया है। ये है इसका रिकॉर्डर और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टूल बॉक्स वगैरह, जहाँ पे कुछ कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन वगैरह दिए गए हैं। बाकी यहाँ पे आपको है जो एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा स्विच करने के ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पे इसका खुद का पे सर्विस है वो देखने को मिलता है। तो टोटल ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती है। लेकिन रही बात अब यहाँ पे कि भाई यहाँ पे इसे install कैसे करना है और उससे पहले इसका परफॉर्मेंस कैसा है, तो आते हैं अपने गैलरी के ऊपर। तो ये है गीकबेंच का स्कोर, जो कि हर बार की तरह सेम सिमिलर रिजल्ट आता है, लो टाइप का, जो कि poco की हरकतें हैं। और यहाँ पे जो अंटूटू स्कोर है ये भी इस बार थोड़ा कम लगा, बाकी अगर MIUI से कंपेयर करें तो। बट मैं भी कह सकते हैं पहला पोर्ट वर्जन है Flyme का, तो आने वाले टाइम में ये और इम्प्रूव हो सकता है, तो काम चल जाएगा, कोई बुरा नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये दोबारा गीकबेंच सिमिलर आया। बैटरी ड्रॉप जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है, जो कि 38% है, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 36, तो फुल नाइट में 2% का बैटरी ड्रॉप हुआ है। और यहाँ पे ये पता नहीं हमेशा हर एक फ़ोन में हर एक वॉइस के साथ रन करता था मेरा FKM, लेकिन यहाँ पे इसने कोई रिकॉर्ड ही एक्सेस नहीं किया, तो इसे इग्नोर करते हैं। हंड्रेड पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल दो लाख अड़सठ हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे एक लाख इक्यानवे हज़ार है, जो कि उतना अच्छा मैं कहूँगा कि नहीं है, बट स्टिल मे भी आगे चल के इंप्रूव हो। और यहाँ पे आपका डिवाइस सर्टिफाइड नहीं रहता तो बैंकिंग ऐप में दिक्कत आएगी। और यहाँ पे हम बात करें तो देखो बैटरी लो होने के बाद किस तरीके से पॉपअप आता है, बीस परसेंट का एक पॉपअप है, जो कि मैंने स्क्रीनशॉट लिया था। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा इस तरीके से अलग तरीके से देखने को मिली। और रही बात इसका गेम स्पेस, जो कि ये रहा गेमिंग मोड वगैरह, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है बूस्ट करने का बैकग्राउंड, यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डर है, कॉल ब्लॉक का है, ये स्पोर्ट मोड है और डिस्प्ले एडजस्टमेंट का है और टर्न ऑफ स्क्रीन वगैरह के ऑप्शन है और कुछ बाकी अदर एप्लीकेशन भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो टोटल ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जो कि ओवरऑल ठीक है। तो मैं ये नहीं कह सकता कि इसे आप लॉन्गर यूज करो तो अच्छा रहेगा, हाँ, लेकिन आप इसे यूज में ला सकते हो कैसे, तो बस इंटरटेनमेंट और टेस्टिंग पर्पस के रूप में, लेकिन लॉन्ग लाइफ के लिए अभी मैं ये सजेस्ट नहीं करूंगा। बट रियली में भाई मजा आ गया एक लंबे टाइम के बाद इस टाइप के है जो यूआई को यूज करके। आपका क्या है ओपिनियन कमेंट जरूर करना। अब रही बात इसे install कैसे करना है, तो सिंपल आपको पहले पावर ऑफ कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका खुद का असिस्टेंट है, इसे इग्नोर मारते हैं। तो लॉन्ग प्रेस करते हैं, इसका पावर बटन आ गया कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे डायरेक्ट ऑफ कर लेंगे। ऑफ करने के बाद रिकवरी ओपन करेंगे, जो कि हमारा power button and volume off long press करने के बाद आएगा। यहाँ पे हमारा रिकवरी ओपन हो गया। अब सबसे पहले आपको जो वाइप करना है वो वाइप कर लेना है यहाँ पे, जो कि कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद स्वाइप कर देना है।
अब यहाँ पे आपको बैक आना है और सबसे पहले आपके डिवाइस का लेटेस्ट एफ डब्ल्यू मी आई फोर्टीन का फ्लैश करना है ताकि रोम प्रॉपर तरीके से काम भी करे और आपको फाइव जी का सपोर्ट भी मिले। तो इसे सेलेक्ट करेंगे और स्वाइप कर देंगे तो आपका इंडिया का है तो इंडिया वाला, ग्लोबल ग्लोबल, चाइना चाइना जो भी है वो डाल लेना। इसके कंप्लीट फ्लैश होते हैं बैक आ जाएंगे। अब आपका जो रोम है जो आपने डाउनलोड किया है इसे डायरेक्ट फ्लैश कर देंगे। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद सिंपल आपको लास्ट में यहाँ पे फॉर्मेट पे क्लिक करना है ताकि आप फॉर्मेट कर सको, ठीक है। तो यस टाइप करके यहाँ पे फॉर्मेट पे क्लिक कर देंगे। कंप्लीट होने के बाद बैक आएंगे, यहाँ पे जाएंगे हमारा जो कि है रिबूट, और यहाँ पे आप देख लेना कि स्लॉट ए एक्टिवेट है या नहीं, अदरवाइज यहाँ पे क्लिक कर देना, स्लॉट ए एक्टिवेट करना रिकमेंडेड है। उसके बाद आप यहाँ पे सिस्टम रिबूट कर लो, आपका ये ओएस बूट कर जाएगा और आप फिर सेटअप करके यूज कर पाओगे, मजे ले पाओगे। आप बताना कि आपको ये रोम कैसा लगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन रिक्वेस्ट इतना ही है कि भाई आप लोग ना लाइक करते हो, ना कमेंट करते हो और ना ही शेयर करते हो, जिसकी वजह से व्यूज काफ़ी डाउन रहते हैं। तो रोम के Review करने के मन नहीं करता है, सच बताऊं तो यही है सच्चाई। तो प्लीज़ आपसे इतना रिक्वेस्ट है कि भाई आपके लिए रोम लेके आ रहा हूँ, जो कि आप डिसाइड करो कि यूज करना है या नहीं, तो कम से कम लाइक कमेंट और शेयर कर दिया करो, जो कि बिल्कुल ही फ्री है, कोई आपको पे नहीं करना पड़ रहा है, ना ही आपका दस घंटे का टाइम जा रहा है। तो ये छोटा सा काम प्लीज़ कर दिया करो मेरे लिए, ताकि मैं आपको ऐसी चीज़ें और प्रोवाइड करता रहूँ, ठीक है। Thanks for watching, bye.